नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 8 जून 2020 और स्वागत है आपका Editorial Discussion में। आज हमें तीन इश्यूज डिस्कस करने हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे एक एलिफेंट की जो हाल ही में डेथ हुई थी केरल में, इससे संबंधित इशू को। हालांकि देखो ये इशू हमने पिछले हफ्ते भी डिस्कस किया था, लेकिन इस आर्टिकल में आपको एक दूसरी तस्वीर देखने को मिलेगी। कुछ नए पॉइंट्स हैं, डिस्कस करेंगे। दूसरा आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे India and West Asian countries के साथ रिलेशन से संबंधित। वैसे देखो हमारे जो पूर्व उपराष्ट्रपति हैं हामिद अंसारी, उन्होंने ये आर्टिकल लिखा है। हालांकि सारे पॉइंट्स हमारे लिए एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट नहीं हैं, जो इंडिया स्पेसिफिक पॉइंट्स हैं वो इंपॉर्टेंट हैं, उनको एक्सट्रैक्ट करके डिस्कस करेंगे। नीचे का ये आर्टिकल हेल्थ सेक्टर से संबंधित है, कैसे प्राइवेट हेल्थ सेक्टर के साथ एंगेजमेंट को इंक्रीज करके ज़्यादा मजबूती के साथ इस महामारी से निपटा जा सकता है। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल एलिफेंट्स के कंजर्वेशन से संबंधित है। आप जीएस पेपर 3 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? हाल ही में केरला में एक प्रेग्नेंट हथिनी की डेथ हो गई और उस एलिफेंट की डेथ इसलिए हुई थी क्योंकि उसने एक ऐसे पाइनएप्पल को कंज्यूम किया था जिसमें पटाखे थे, यानी विस्फोटक मटेरियल था। इस घटना के बाद पूरे देश में जनता में एक गुस्सा इमर्ज होकर आया कि जो भी पर्सन दोषी हैं इस घटना के लिए उनको कड़ी से कड़ी सजा देनी चाहिए। देखो यहां पर कुछ बातें डिस्कस करना जरूरी है। सबसे पहली बात, एलिफेंट ने जो पाइनएप्पल यानी अनानास कंज्यूम किया था वो अनानास एलिफेंट के लिए नहीं था, वो अनानास था वाइल्ड बोर्स के लिए। वाइल्ड बोर्स मतलब जंगली सुअर। जंगली सुअर केरला के कुछ डिस्ट्रिक्ट्स में इनकी संख्या काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है और ये जंगली सुअर बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाते हैं फसलों को। खास करके जो छोटे और मंझले किसान हैं वो देखो बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं इन जंगली सुअरों से, और इन्हीं से अपनी फसलों को बचाने के लिए किसानों के द्वारा इन पाइनएप्पल्स का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन दुखद बात यह है कि एलिफेंट ने उस पाइनएप्पल को कंज्यूम कर लिया और एलिफेंट की डेथ हो गई। देखो आज के समय में सिचुएशन ये है, जो हमारे प्रोटेक्टेड एरियाज हैं जैसे wild life sanctuaries, national parks, वहाँ पर काफ़ी बार एनिमल्स को खाना नहीं मिलता है, इसलिए एनिमल्स प्रोटेक्टेड एरिया से बाहर आते हैं खाने की तलाश में, और उनको फार्मर्स के द्वारा जो क्रॉप्स रेज की जाती हैं, फसलें उगाई जाती हैं, उनकी फॉर्म में खाना मिल जाता है और यहीं से कन्फ्लिक्ट पैदा होता है एनिमल्स के बीच और ह्यूमन बींग्स के बीच। देखो डेवलप कंट्रीज में तो क्या होता है, प्रोटेक्टेड एरियाज को अच्छे से रेगुलेट किया जाता है ताकि एनिमल्स जो हैं वो प्रोटेक्टेड एरिया से बाहर ना हो और कंफ्लिक्ट की संभावना कम से कम हो। लेकिन इंडिया में ऐसा नहीं होता है, इसलिए इंडिया में पूरे मामले को हाथ में लिया जाता है किसानों के द्वारा। मतलब किसान अपनी तरफ से ही कोशिश करते हैं कि कैसे ना कैसे करके एनिमल्स को रोका जाए, वो हमारी फसलों को बर्बाद ना करें। देखो, हमारे देश में वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंतर्गत विभिन्न एनिमल्स को अलग-अलग शेड्यूल्स में डाला गया है उनकी कंजर्वेशन के लिए। मतलब ग्रामीण इलाकों के जो लोग हैं वो फसलों को बचाने के लिए ज़्यादातर एनिमल्स को नहीं मार सकते। हालाँकि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के शेड्यूल 5 में जिन एनिमल्स को एज ए वर्मिन डिक्लेयर किया जाता है उनको मारना अलाउड होता है, उनको मारने पर कोई भी कार्रवाई नहीं होती किसी पर्सन के अगेंस्ट। लेकिन देखो, रेयरली ऐसा होता है कि किसी एनिमल को वर्मिन डिक्लेयर किया जाए। जब किसी एनिमल को वर्मिन डिक्लेयर किया जाता है तो सोशल मीडिया पर कैंपेन्स चलने लगते हैं। जो एनिमल राइट्स एक्टिविस्ट हैं अर्बन एरियाज में रहते हैं वो नहीं सोचते कि जिनको वर्मिन डिक्लेयर किया जा रहा है वो किसानों की कितनी फसलों को बर्बाद करते हैं। कोर्ट्स में लिटिगेशंस डाल दी जाती हैं और ये पूरा मामला ठंडे बस्ते में चला जाता है क्योंकि सरकार पे काफ़ी ज़्यादा प्रेशर आ जाता है। इवन देखो, केरला में जो ये सुअर हैं, वाइल्ड बोर्स, इनको वर्मिन डिक्लेयर किया हुआ है, लेकिन फिर भी over the period of time यानी पिछले कुछ सालों में संख्या वर्मिन की कम होने का नाम नहीं ले रही है। तो आवश्यकता देखो ये है, ये जंगली सुअर या फिर दूसरे जो एनिमल्स हैं किसानों की फसलें बर्बाद करते हैं, किसानों को एक सेफ्टी नेट प्रोवाइड करना जरूरी है। ये सेफ्टी नेट आमतौर पर सरकार के द्वारा कंपनसेशन की फॉर्म में प्रोवाइड किया जाता है। सरकार थोड़ी बहुत कंपनसेशन दे देती है किसानों को कि हम सुअरों ने आपकी फसलें बर्बाद की हैं, आप ये पैसा रख लीजिए हमारी तरफ से। बट देखो दिक्कत ये है, जो कंपनसेशन दी जाती है वो बिल्कुल नाम मात्र की होती है, मार्केट वैल्यू के हिसाब से नहीं दी जाती और कुछ ही फ्रैक्शन दी जाती है कंपनसेशन। और काफ़ी बार कंपनसेशन मिलने में लंबा समय लग जाता है, काफ़ी बार तो किसानों को निराशा हाथ लगती है क्योंकि देखो ब्यूरोक्रेटिक प्रोसीजर्स काफ़ी बार इतने कॉम्प्लेक्स होते हैं किसान उनको फॉलो ही नहीं कर पाते। नेक्स्ट पॉइंट, नैरेटिव देखो इस एलिफेंट की डेथ के बाद इस प्रकार के इमर्ज होके आया, जैसे सभी जो ह्यूमन बींग्स हैं वो एक ही कैटेगरी के हैं, सभी लोग प्लेनेट को ओवर एक्सप्लोइट करने में लगे हुए हैं। लेकिन देखो ऐसा नहीं है, खास करके शहरों में बैठे जो लोग हैं वो ट्विटर पर कैंपेन चलाते हैं, लेकिन सिटीज जो हैं वहाँ पर बल्कि देखो कंज्यूमरिज्म का कल्चर ज़्यादा है।
सिटीज़ में कंज्यूमरिज्म का कल्चर ज़्यादा है, इसी वजह से फॉरेस्ट का ज़्यादा एक्सप्लोइटेशन होता है। लेकिन इस घटना के बाद दोष मढ़ा जा रहा है किसानों के ऊपर। वो किसान जो जैसे तैसे करके अपना जीवन यापन करने की कोशिश करते हैं, हमारे देश की फूड सिक्योरिटी में उन्हीं का योगदान है। अब देखो क्वेश्चन ये उठता है, अगर एक किसान जिसने अपनी फसल बचाने की कोशिश की उसको सजा दिलाने से ये प्रॉब्लम सोल्व नहीं होगी तो कैसे प्रॉब्लम को सोल्व किया जाए? प्रॉब्लम को सोल्व करना होगा रूट को एड्रेस करके। रूट क्या है? रूट देखो ये है कि खास करके जो वाइल्ड बोर्स हैं ये फसलों को बर्बाद करते हैं और इन्हीं से अपनी फसल, फसलों को बचाने के चक्कर में एलिफेंट की डेथ हो गई। अब देखो वाइल्ड बोर तो वर्मिन है, आयुष्यन की रेड लिस्ट में लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में आता है। तो बोर्स की संख्या को कम करने के लिए सरकार को इनफ उपाय करने होंगे ताकि ना सिर्फ इस प्रकार की घटना को फ्यूचर में होने से बचाया जा सके, बल्कि किसानों की फसलों को भी बर्बाद होने से बचाया जा सके। नेक्स्ट पॉइंट, देखो आमतौर पर होता क्या है, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के द्वारा ह्यूमन स्पेस को और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्टेड एरियाज को अलग-अलग निगाह से देखा जाता है। उनका ये मानना होता है, ये बिलीफ होती है कि अगर एनिमल्स ह्यूमन सेटलमेंट्स में आएंगे तो टकराव होगा ही होगा, कंफ्लिक्ट होगा ही होगा। लेकिन देखो ये बात पूरी तरह से गलत है। कैसे गलत? देखो ऐसे है क्योंकि हमारे देश में टोटल जितने एलिफेंट्स हैं ना, सिर्फ 25% प्रोटेक्टेड एरियाज में रहते हैं, बाकी 75% तो प्रोटेक्टेड एरिया से बाहर रहते हैं। आप दूसरा एग्जांपल लीजिए, लियोपर्ड्स, हाइनाज यानी ये लकड़बग्गा, वोल्व्स, हमारे देश में सिर्फ 2.6% ये जो एनिमल्स हैं ये प्रोटेक्टेड एरियाज में रहते हैं। बाकी तो देखो लियोपर्ड्स, लकड़बग्गे, भेड़िए ये प्रोटेक्टेड एरिया से बाहर रहते हैं। और खास बात यह है कि कंफ्लिक्ट की घटनाएं बहुत कम सामने आती हैं। मतलब हमारे देश में हमेशा से एक कल्चर रहा है कि स्पेस को दोनों के द्वारा शेयर किया जाए, ह्यूमन बींग्स के द्वारा भी और एनिमल्स के द्वारा भी। कभी-कभार टकराव होता है जिसकी वजह से एनिमल्स की डेथ होती है और कई बार ह्यूमन बींग्स की भी डेथ होती है। लेकिन हर एक जगह को आप केस बाय केस बेसिस पे देखिए कि डेंसिटी कितनी है ह्यूमन बींग्स की, किस प्रकार की क्रॉप्स रेज की जा रही हैं। क्योंकि देखो मैं आपको एग्जांपल देता हूं, मानसून सीजन में कुछ जगहों पर जैक फ्रूट उगाया जाता है। जैक फ्रूट यानी कटहल, ये एनिमल्स को काफी पसंद आता है। तो यहां पर एनिमल्स खेतों में ज्यादा आते हैं। तो कहने का मतलब देखो ये है कि ह्यूमन बींग्स और एनिमल्स लंबे समय से स्पेस को शेयर करते आए हैं, लेकिन आप केस बाय केसिस बेसिस पे देखिए कि कंफ्लिक्ट क्यों हो रहा है, क्या फसलों की वजह से हो रहा है या फिर डेंसिटी ज़्यादा हो गई है ह्यूमन बींग्स की इस वजह से हो रहा है। जो भी पर्टिकुलर रीजन है आप उसे एड्रेस करने की कोशिश कीजिए। लास्ट में एक बात ये बोली जाती है, देखो इन्वायरमेंट पर भी हमें ध्यान देने की आवश्यकता है। एक तरफ सरकार कहती है हम चिंतित हैं इस घटना से, दूसरी तरफ हमने पिछले हफ्ते भी डिस्कस किया था, इवन लॉकडाउन में national board of wild life की मीटिंग ऑर्गेनाइज होती है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू, और असम में एक एलिफेंट रिजर्व में इजाज़त दे दी जाती है कोल प्लांट के लिए। तो ये गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए। इन्वायरमेंट को काफ़ी सीरियसली कंजर्व करने की आवश्यकता है। ये पूरा हमने आर्टिकल डिस्कस किया, चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल इंडिया और वेस्ट एशिया रिलेशंस से संबंधित है। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो आप ये मैप देखिए, ये पर्शियन गल्फ है और पर्शियन गल्फ के चारों ओर मेनली आठ देश आते हैं। उनके नाम इस प्रकार से हैं: Bahrain, Iran, Iraq, Kuwait, Oman, Qatar, Saudi Arabia, UAE. ये सभी यूएन के मेंबर स्टेट्स हैं। कॉमन चीज़ इन आठ देशों में ये है, ये सभी देश क्रूड ऑयल के मेजर प्रोड्यूसर कंट्री हैं, नेचुरल गैस के भी मेजर प्रोड्यूसर कंट्री हैं। क्रूड ऑयल और नेचुरल गैस इन देशों की इकोनॉमी में सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट करते हैं। और देखो ये देश ग्लोबल इकोनॉमी में भी काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूट करते हैं, ग्लोबल प्रॉस्पेरिटी यानी समृद्धि में भी काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूट करते हैं। लेकिन इन देशों में आपस में काफ़ी राइवलरी रहती है और कई देश तो ऐसे हैं उनके अंदर भी काफ़ी ज़्यादा इंस्टेबिलिटी रहती है। वैसे तो इस आर्टिकल में काफ़ी सारे पॉइंट्स हैं, लेकिन इंडिया स्पेसिफिक जो पॉइंट्स हैं वो हमारे काम के हैं, जो हम आंसर्स में इस्तेमाल कर सकते हैं। इंडिया इन देशों के साथ ज्योग्राफी शेयर करता है, हिस्ट्री शेयर करता है। मुंबई से बसरा के बीच जो डिस्टेंस है वो 1526 नॉटिकल माइल्स का है। बसरा एक जगह है ईरान में, लोकेशन आप देख सकते हो। इस बसरा का डिस्टेंस मुंबई से सिर्फ 1526 नॉटिकल माइल्स है। दुबई और बंदर अब्बास का डिस्टेंस मुंबई से 1000 नॉटिकल माइल्स के आसपास है। कहने का मतलब ये है इन देशों का डिस्टेंस हमारे देश से काफ़ी कम है। इसके बाद आर्टिकल में कहा जाता है गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल, जिसमें छह देश हैं, इनके साथ हमारे बायलेटरल रिलेशनशिप, चाहे वो इकोनॉमिक डोमेन की बात हो, पॉलिटिकल डोमेन की बात हो, पिछले कुछ सालों में बहुत ज़्यादा मजबूत हुई है। गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल के देशों में इंडिया फ्रेंडली गवर्नमेंट्स हैं और इंडिया की गवर्नमेंट्स ने भी काफ़ी कुछ ध्यान दिया है गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल के देशों के साथ अपने रिश्तों को इम्प्रूव करने में। आज के समय में देखो बायलेटरल ट्रेड हमारा जीसीसी मेंबर कंट्रीज के साथ कितना है, 121 बिलियन डॉलर्स। यहाँ पर ऑलमोस्ट 90 लाख भारतीय काम करते हैं और वो हर साल 49 बिलियन डॉलर्स की रेमिटेंस इंडिया में भेजते हैं, जो इंडिया की इकोनॉमी में काफ़ी कंट्रीब्यूट करता है। इसके अलावा देखो सऊदी अरेबिया और अबू धाबी की जो नेशनल ऑयल कंपनीज हैं, ये रत्नागिरी में ऑयल रिफाइनरी में 44 बिलियन डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। इसके अलावा सऊदी अरामको ये Reliance oil to chemical businesses में 20% स्टेक परचेज करेगी। बट देखो चिंता की बात यह है कि महामारी के कारण गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल के मेंबर कंट्रीज के साथ हमारे इकोनॉमिक रिलेशंस प्रभावित हुए हैं। आप ये मैप दोबारा से देखिए। वैसे ईरान जो है ये पर्शियन गल्फ के साथ इसका बॉर्डर टच होता है, लेकिन जीसीसी का पार्ट नहीं है ईरान। जीसीसी में ये देश आते हैं Saudi Arabia, Oman, UAE, Bahrain, Kuwait, Qatar, Iraq भी नहीं आता है। ईरान के साथ हम रिश्तों की बात करें, राइटर ये कहते हैं ईरान के साथ हमारे रिश्ते हमेशा से कॉम्प्लेक्स रहे हैं। अभी भी देखो चूंकि यूएसए ईरान न्यूक्लियर डील से बाहर आ गया है, यूएसए का दुनिया भर के देशों के ऊपर प्रेशर है कि आप ईरान के साथ व्यापार करना बंद कीजिए। ऐसा ही प्रेशर हम भी झेल रहे हैं। हमने यूएसए के दबाव में आके ईरान से ऑयल इंपोर्ट करना कम किया है। बट देखो ईरान की जो लोकेशन है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पाकिस्तान, अफगानिस्तान, इन देशों के साथ इंडिया के रिश्ते यूनिक हैं। अगर हम अफगानिस्तान में अपना इन्फ्लुएंस बरकरार रखना चाहते हैं, पाकिस्तान को कंट्रोल करना चाहते हैं, तो हमें ईरान की ज़रूरत है। दूसरी तरफ ईरान की सीमा टर्की के साथ भी लगती है। इसके साथ साथ कुछ सेंट्रल एशियन कंट्रीज और कैस्पियन सी के साथ भी ईरान का बॉर्डर लगता है। मतलब कहने का ये है ईरान की लोकेशन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ईरान का साइज़ काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, पॉलिटिको टेक्नोलॉजिकल पोटेंशियल काफ़ी ज़्यादा है ईरान का, और ईरान में अच्छे खासे इकोनॉमिकल रिसोर्सेज भी हैं। मतलब हम ईरान को इग्नोर नहीं कर सकते हैं। लास्ट में राइटर के द्वारा ये बोला जाता है, देखो वैसे तो पर्शियन गल्फ के देशों में, वेस्टर्न एशियन कंट्रीज में काफ़ी सारे लोकल और रीजनल डिस्प्यूट्स हैं, जैसे ईरान और सऊदी अरेबिया के बीच डिस्प्यूट हैं। बट देखो वेस्ट एशिया में पावर प्रोजेक्शन इंडिया के इंटरेस्ट में नहीं है। इंडिया के इंटरेस्ट में ये है कि वेस्ट एशिया में शांति रहे, रीजनल स्टेबिलिटी बरकरार रहे, फ्रीडम ऑफ नेविगेशन हो। जैसे काफ़ी बार खबरें आई थी जब ईरान और यूएसए के बीच टेंशन्स बढ़ी तो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज के पास ईरान ने कुछ ऑयल शिप्स को कैप्चर किया, फ्रीडम ऑफ नेविगेशन यहाँ पर प्रभावित हुई। देखो यहाँ के जो रूट्स हैं काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, मतलब जो सी लेंस ऑफ कम्युनिकेशन है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वेस्ट एशिया से बहुत ज़्यादा ऑयल की सप्लाई होती है वर्ल्ड में दूसरे रीजन्स में। इसके अलावा हम ये भी चाहते हैं वेस्ट एशियन कंट्रीज़ की जो मार्केट है वो हम एक्सेस कर सकें ट्रेड, टेक्नोलॉजी और मैन पावर रिसोर्सेज के लिहाज से। ये सब चीज़ें इंडिया के हित में हैं और इन्हीं पर इंडिया को फोकस करना चाहिए। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया इंडिया और वेस्ट एशिया रिलेशंस से संबंधित। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल हेल्थ सेक्टर से संबंधित है। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो कोविड नाइन्टीन की महामारी नियर फ्यूचर में तो एकदम से ख़त्म होने वाली है नहीं, तो हमें हमारे हेल्थ रिसोर्सेज को मोबिलाइज करने की आवश्यकता है, क्योंकि अभी से काफ़ी सारी सिटीज़ में ऐसी खबरें आनी स्टार्ट हो गई हैं, खास करके दिल्ली में, कि बेड्स की कमी है। कोविड नाइन्टीन के पेशेंट्स को बेड नहीं मिल पा रहे हैं और इवन टेस्ट करवाने में भी दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि सरकार ने टेस्ट संबंधित गाइडलाइंस को काफ़ी ज़्यादा टाइट कर दिया है। सरकार का ये कहना है अगर ज़्यादा टेस्ट होंगे तो जो सीरियस एस्पायरेंट्स हैं उनके लिए रिसोर्सेज नहीं बचेंगे। इस आर्टिकल में राइटर के द्वारा कहा जाता है, देखो आत्मनिर्भर अभियान में सरकार ने अनाउंसमेंट की है कि हम हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर पर अच्छा खासा खर्च करने के लिए तैयार हैं, लेकिन जो पब्लिक हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है वो ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेच्ड है। आवश्यकता ये है प्राइवेट हेल्थ सेक्टर को यूटिलाइज किया जाए इस महामारी से निपटने के लिए। ऐसा नहीं है कि अभी प्राइवेट हेल्थ सेक्टर पूरी तरह से एंगेज नहीं है इस महामारी से निपटने में, बट देखो कोई क्लियर पॉलिसी गाइडलाइंस नहीं है, इस वजह से प्राइवेट सेक्टर के रिसोर्सेज का अच्छे से यूटिलाइजेशन नहीं हो पा रहा है। देखो काफ़ी सारे देशों के एग्जाम्पल से हमें यह पता लगता है जिस देश में प्राइवेट सेक्टर के लिए पॉलिसी गाइडलाइंस अच्छी थी, अच्छे से स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप इस्टाब्लिश की गई सरकार के द्वारा प्राइवेट सेक्टर से, वहां पर प्राइवेट सेक्टर ने काफ़ी अच्छा काम किया है इस महामारी से निपटने में। अभी काफ़ी सारे राज्यों में ये कोशिश की गई है जैसे प्राइवेट सेक्टर के हॉस्पिटल्स को धमकाया जाए, काफ़ी स्टेट्स की गवर्नमेंट ने ऐसा किया। लेकिन देखो राइटर का ये मानना है प्राइवेट हॉस्पिटल्स के खिलाफ एक्शन की धमकी से काम नहीं चलने वाला है, इससे तो बल्कि सिचुएशन और ज़्यादा कॉम्प्लिकेट होगी और प्राइवेट सेक्टर कंट्रीब्यूट नहीं कर पाएगा सरकार के साथ मिलकर इस महामारी को कंटेन करने में। अगर हम प्राइवेट सेक्टर के हॉस्पिटल्स का अच्छे से साथ लेते हैं तो ना सिर्फ टेस्टिंग को बूस्ट किया जा सकता है और ज़्यादा बेड्स अवेलेबल होंगे, बायोमेडिकल इक्विपमेंट्स और सप्लाईज को प्रोक्योर किया जा सकता है और सेंट्रल इंटेलिजेंस सिस्टम भी और ज़्यादा मजबूत होगा। लेकिन क्वेश्चन उठता है कैसे प्राइवेट हेल्थ सेक्टर के साथ कैसे पार्टनरशिप को मजबूत किया जाए। तो राइटर कुछ एग्जाम्पल्स देते हैं। सबसे पहले टेस्टिंग कैपेसिटी को कैसे बूस्ट किया जाए।
देखो, ये हो सकता है जहां पर पब्लिक हॉस्पिटल्स हैं वहां पर एक मान्यता प्राप्त प्राइवेट लेबोरेटरी का भी ऑफिस हो। मान लीजिए ये गवर्नमेंट हॉस्पिटल है, थोड़ी सी जगह पर एक ऐसी प्राइवेट लैब जिसको मान्यता मिली हुई है वो भी टेस्ट करें गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में। सरकार रिम्बर्स कर दे उस प्राइवेट लैब को, यानी वो प्राइवेट लैब कोविड नाइन्टीन के टेस्ट कंडक्ट करें गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स के लिए और बदले में सरकार उस प्राइवेट लैब को पैसा दे दे। अब देखो, काफ़ी सारे स्टेट्स में तो ऑलरेडी ऐसा हो रहा है कि गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में प्राइवेट लैब्स काम करती हैं, लेकिन वो अभी कोविड नाइन्टीन का टेस्ट नहीं कंडक्ट कर रही हैं। तो ऑलरेडी जो प्राइवेट लैब्स हैं गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में, उनको बोला जा सकता है कि लो भैया आप कोविड नाइन्टीन का भी टेस्ट कंडक्ट करो, पैसा हम आपको दे देंगे। या फिर यूं भी हो सकता है कि सरकार उन्हें टेस्ट किट्स प्रोक्योर करके दे दे और बोले कि आप सिर्फ सर्विस प्रोवाइड कीजिए, मतलब आप सिर्फ टेस्ट कंडक्ट कीजिए, जो टेस्टिंग किट है वो हम आपको प्रोवाइड करेंगे, ये और भी ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। इसके अलावा टेस्टिंग बूस्ट करने का दूसरा ऑप्शन ये है, देखो जो सस्पेक्टेड केसेस हैं, फॉर एग्जांपल किसी को लगता है कि कोविड नाइन्टीन के सिम्टम्स देखने को मिल रहे हैं बॉडी में, तो वो पर्सन हेल्पलाइन पर फोन करता है, गवर्नमेंट के जो डॉक्टर्स हैं वो फ़ोन पर बताते हैं, कंफर्म करते हैं कि हाँ आपको कोविड नाइन्टीन हो सकता है, आपके सिम्टम्स इसी प्रकार के हैं, तो एक ई वाउचर क्रिएट किया जा सकता है उस पेशेंट के लिए, और वो पर्सन जिसके लिए ई वाउचर क्रिएट हो गया है वो जा सकता है इन प्राइवेट लैब्स के पास और अपना टेस्ट कंडक्ट करवा सकता है फ्री में। बाद में गवर्नमेंट प्राइवेट लैब्स को पैसा दे दे जितना ई वाउचर्स के आधार पर उस प्राइवेट लैब ने टेस्ट कंडक्ट किए हैं। दूसरा ऑप्शन ये हो सकता है। तीसरा ऑप्शन देखो ये हो सकता है टेस्टिंग बूस्ट करने का प्राइवेट लैब्स की सहायता से। मोबाइल प्राइवेट लैब्स, जैसे एक वैन है, कोई गाड़ी है जहां पर कोविड नाइन्टीन के टेस्ट करने की सारी फैसिलिटी उपलब्ध है, तो वो मोबाइल वैन ऐसे एरियाज में खड़ी हों जहां पर कोविड नाइन्टीन के केसेस काफ़ी ज़्यादा सामने आए हैं। फॉर एग्जांपल ये कोई मोहल्ला है, कोई सेक्टर है, ये क्लस्टर बन के उभरा है कोविड नाइन्टीन का, तो इस पर्टिकुलर जगह पर एक मोबाइल लैब भेजी जा सकती है और इसके लिए प्राइवेट सेक्टर का सहारा लिया जा सकता है। तो ये तीन ऑप्शंस राइटर बताते हैं टेस्टिंग बूस्ट करने के, किसकी सहायता से? प्राइवेट हेल्थ सेक्टर की सहायता से। अब इसके बाद क्वेश्चन उठता है कि हॉस्पिटलाइजेशन को कैसे बूस्ट किया जा सकता है, मतलब बेड्स की जो कमी है हॉस्पिटल्स में, उसको कैसे दूर किया जा सकता है प्राइवेट हेल्थ सेक्टर की सहायता से। देखो, गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में बेड्स की कमी है ना, आप प्राइवेट हॉस्पिटल्स को बोलो या फिर प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर को बोलो, भैया आपको गवर्नमेंट हॉस्पिटल में इतने आईसीयू तैयार करने हैं, आप आईसीयू तैयार कीजिए, इसके लिए हम आपको पैसा देंगे। समझ गए? एक बार प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर आईसीयू के लिए बेड्स तैयार कर देता है, सारे इक्विपमेंट्स प्रोवाइड कर देता है, ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार कर देता है गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में, तो बाद में वो बेड्स गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स के द्वारा इस्तेमाल किए जा सकते हैं। अब दूसरा ऑप्शन ये हो सकता है, काफ़ी बार देखो गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स का ये भी कहना है कि हमारे पास स्टाफ की कमी है, सिर्फ बेड इंक्रीज करने से क्या होगा, उन बेड्स के पेशेंट्स को सर्विस प्रोवाइड करने के लिए स्टाफ भी तो होना चाहिए ना। तो प्राइवेट सेक्टर के हॉस्पिटल्स को कहा जा सकता है कुछ समय के लिए आप हमें स्टाफ प्रोवाइड कीजिए। या फिर देखो नेक्स्ट ऑप्शन ये हो सकता है, प्राइवेट हॉस्पिटल्स में ही बेड्स की संख्या को इंक्रीज किया जाए, आईसीयू के बेड्स की संख्या को इंक्रीज किया जाए प्राइवेट हॉस्पिटल्स में, और बाद में जब ये महामारी खत्म हो जाए तो प्राइवेट हॉस्पिटल्स वो बेड्स सरकार को दे दें, क्योंकि एक पहले से कॉन्ट्रैक्ट हो प्राइवेट हॉस्पिटल्स का सरकार के साथ कि आपको इन बेड्स पर पेशेंट्स का इलाज करना है, जब महामारी खत्म हो जाएगी आप ये सारा इंफ्रास्ट्रक्चर हमें दे दीजिएगा और बदले में जो भी आपका पैसा बनता है हम आपको वो पैसा दे देंगे। तीसरा ऑप्शन ये हो सकता है जो इंश्योरेंस वाला मॉडल होता है, पेशेंट्स जाते हैं प्राइवेट हॉस्पिटल्स में इलाज करवाने के लिए और इलाज का खर्चा काफ़ी बार गवर्नमेंट के द्वारा वहन किया जाता है कई सारी स्कीम्स के अंतर्गत। तो इस महामारी में भी इस मॉडल को अपनाया जा सकता है। प्राइवेट हॉस्पिटल्स के पास एक इंसेंटिव होगा कि पैसा गवर्नमेंट से मिल जाएगा, हम इलाज कर देते हैं कोविड नाइन्टीन के पेशेंट का। नेक्स्ट पॉइंट, देखो बहुत सारी जगहों पर हमारे देश में अभी भी टेस्ट किट्स की डिमांड काफ़ी ज़्यादा है लेकिन सप्लाई कम है। ना सिर्फ टेस्ट किट्स बल्कि वेंटिलेटर्स और दूसरी बायोमेडिकल सप्लाईज भी। जब से देखो ये महामारी स्टार्ट हुई है, हम ऑलमोस्ट डेली बेसिस पे पढ़ते हैं प्रीलिम बूस्टर न्यूज़ डिस्कशन में कि यहाँ पर ये इनोवेशन हुई, ये इनोवेशन हुई, इस स्टार्टअप कंपनी ने ये बनाया। बट देखो बात ये है कि उन प्रोडक्ट्स का मार्केट में आना जरूरी है। कई प्रोडक्ट्स अच्छे हैं, कई अच्छे नहीं भी हो सकते हैं, लेकिन बहुत सारी दिक्कतें होती हैं। अब किसी स्टार्टअप ने इनोवेशन तो कर दी, लेकिन मैन्युफैक्चरिंग के लिए पैसा चाहिए, लाइसेंस मिलना जरूरी है, उसके बाद पेटेंटिंग, इन सब चीज़ों में थोड़ी तेजी आनी चाहिए। सरकार प्रोडक्ट को देखते हुए क्विक क्रेडिट प्रोवाइड कर सकती है किसी स्टार्टअप को या फिर दूसरी ऑर्गेनाइजेशन को जिसने इनोवेटिव प्रोडक्ट बनाया है, और सरकार एक गारंटी भी दे सकती है, बाय बैक गारंटी। आप मैन्युफैक्चर कीजिए, मैन्युफैक्चरिंग के लिए पैसा हम दे रहे हैं आपको, और एक बार प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरर हो जाता है तो हम आपसे वो प्रोडक्ट खरीदेंगे भी। अगर ऐसा होता है तो जो इनोवेट इनोवेशन हुई है उसका लाभ उठाया जा सकेगा इस महामारी से निपटने में। देखो, इन सब चीज़ों को इंप्लीमेंट करने के लिए जो हमने इस आर्टिकल में डिस्कस की, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस युक्त एक पोर्टल इस्टेब्लिश किया जा सकता है ताकि सारी चीज़ें स्ट्रीमलाइन हो, contact tracing, tele health centre, generating e vouchers, authorising test, managing referral for isolation, hospitalisation in the private sector, payment follow up, सब चीज़ों को एक पोर्टल की सहायता से डेवलप किया जा सकता है। उस पोर्टल में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल हो और ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना हमारे देश के लिए मुश्किल नहीं है, क्योंकि हमारे देश काफ़ी अग्रिम पंक्ति में आता है आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में। कंक्लूजन में ये बात बोली जाती है, ये महामारी जो है एक अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करती है कि सरकार प्राइवेट हेल्थ सेक्टर के साथ कैसे एंगेज करे, इस एंगेजमेंट को इम्प्रूव करने के लिए, ताकि हमारे देश में ओवरऑल जो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है उसे अच्छा किया जा सके और हेल्थ इंडिकेटर्स में भी हमारे देश में इंप्रूवमेंट हो। ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया हेल्थ सेक्टर से संबंधित। हमारी आज की इस डिस्कशन में इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.